अर्थसंकल्प सादर जालेला है, मात्र व्यापारी जिया है, उद्योजग जिया है, त्यानना हाँ अर्थसंकल्प कसा वाटता है है जानून गेन महत्वाच है माझे सुबत नाग विदर्ब चेमबर ओफ कॉमर्स से पदादीकारी है अश्विन जी बजट सादर जा लेला है व्यापारेंचा उद्योजगांचा अपेक्षा खरोकर पूर्ण जा लेला है बिल्कुल भी नहीं जो हमारी अपेक्षा है थी वो इस बजट में मानिय वित्यमंत्री जी ने कुछ भी उस बारे में बात ने गई हमें ऐसा लग रहा था कि मानिय वित्यमंत्री जी टैक्स लाब कम करेंगी डारेक्ट टैक्स लाब का तो वो कुछ भी कम नहीं हुआ और साथे साथ हमारी जो एक मांग थी कि जैसे वित्यमंत्री जी ने इंकम टैक्स में करेक्षिन करने का मौका दिया इसी प्रकार से GST में भी हमें जो गलती हुई है सुधारने का मौका मिले क्योंकि व्यापारी को टेक्निकाल अदमी नहीं भड़ते समय एरर हो सकता है तो हमें बड़ी उमीद है कि आने वाले समय में वो वाड़ाम उसको जरूर से हमें पोर्टेल को ओपन करीगी सब जग़े अर्थिक विकासदर नौव पुर्णांक दोन टक्के रहानार असा सांगित लेला है सोबतस पुडिल 25 वर्षा चा आधार ठरेल हा अर्थसंकल्ब जोय असा मंट लेला है तरी आप लेला का वाटते की जेवड़ा द्यायला पाईजे हो तो तेवड़ा मिड़ाल लेल नहीं हर बजट में कुछ ना कुछ एक जुमला रहता है कि आने वाले इस समय के लिए इस बार 25 साल का बजट इनने पेश कर दिया लेकिन बजट 25 साल का कहां से आएगा हमने जो बजट देखा उसमें किसी भी प्रकार की किसी को भी रियायत नहीं है हाँ अगर इसमें टैक्स परस बजट में अच्छी बात कई है कि टाया टू सीटी को डेलप किया जाएंगा उसमें इंफ्राइस्ट्रेक्चर बनाया जाएंगा इससे जो मेट्रो सीटी में लोड बढ़ रहा है वो कम होंगा जो वित्यमंत्री जीने जो कहा है कि 2047 लक जो पूरा ग्रामिन शेतर शेहरों की तरब आ जाएगा तो इसमें टाया टू टाया टी सिटी को अभी से डेलप करना जरूरी ताकि महान अगरों पे इसका लोट ना बढ़े वो एक बजट में अच्छी बात कही गई है तुम्हाला कासा वाटते हां बजट आनि खासकरून पेंडेमिक नंतर कोविड नंतर व व्यापार जो खूब लॉगडाउन मुड़े बाधित जा ले लो तो कुठो तरी दिलासा मिड़ता है व्यापार है ना की नहीं यह बजट से छोटे और मजवली व्यापारियों को कोई भी दिलासा नहीं दिया गया है अगर सरकार इंट्रेस्ट रेट भी कम करती है उनको लोगार लेना है तो उनको तू परसेंट मिलेगी तो भी अच्छा था इंकम सले यह बदला ही निया कई सालों से और प्रसेंट्ट्रेंअ Banks जो इंकमกशत का है 15 परसेंट-10 उस बही 5 10 परेसंट करती तो थोड़ा छोटा व्यापारी यह समझता कि मुझे कुछ दिलासा मिला है ऐसा लग रहा है कि सरकार कॉर्पेट जगट की और ज्यादा बढ़ रही है क्योंकि पार्टरशिप डीड में भी जो स्लेब की चूट मिलना ची वो नहीं मिली थे कि डीजिटल करेंसी संदरबाद धालेलग क्रिप्तो करेंसी चालू है जिसका कोई लेखा जोका नहीं है किसी के पास हिसाब किताब नहीं है उसको रोकने के लिए गर्वर्मेट अपना क्रिक deto करेंसी बोल दी है तो यह अच्छा है यहां पर भी फूचर में डवलोप्मेंट होगा और गवर्मेंट के कंट्रोल में रहेगा आपन कसा पहा था या बजट ला खासकरून क्रिप्टो करन्सी संदरबाद जेका एक पॉलिसी आंड ले लिया है क्रिप्टो करन्सी ला मानने ता नहीं दिली म अथा भरपूर लोग को अपला भारत मदे क्रिप्टो करन्सी मदे टेडिंग करते हैं अनि स्पेशली मिलेनियल्स जे ट्वेंटी तु फॉर्टी येर से एज अस्ते ते मिलेनियल्स भरपूर तैचा टेडिंग करता है आता है क्लियर जाला कि यह अच्छा वर 30 टका इंकम बरा लागिल लाता है क्लोटा डेसिजन एंट विल हिट क्रिप्टो करन्सी इंवेस्टर्स सम्मिश्र प्रतिकरिया जी आहे ते नागपूर आतिल जे व्यापारी आहे कि मां उद्यो जगाया तेंचा करून दिले जाता है अर्थ संकल्पा करून जया कई अपेक्षा होते ह त्या पून जालेला नहीं मात्र काही नवीन गोश्टना आयत आणि त्या मूडे भविश्यात काही चांगला व्यापार उद्योग जक्ता मते हो शकेल अशी आशा जी है ती पल्लवीद जालेली आयत कैमरामेन अतुल हीडे सहर रजयत वसिष्ठ एबीपी माजा झालेल